स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel gurukul study point में। तो चलिए आज हम आपके लिए लेके आए हैं हज़ार क्वेश्चन सीरीज़ का पार्ट टू। शुरू करते हैं। उत्तराखंड के किसी नगर निगम का नगर प्रमुख जो होता है वो किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? वो नियुक्त किया जाता है स्थानीय जनता द्वारा। ठीक है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तराखंड का राज्य पक्षी किस देश का राष्ट्रीय पक्षी है? जो उत्तराखंड का राज्य पक्षी है वो किस देश का राष्ट्रीय पक्षी है? वो है नेपाल का। नेपाल की बात आई है तो नेपाल का राष्ट्रीय पक्षी है मोनाल और नेपाल का राष्ट्रीय पशु है गाय। नेपाल की राजधानी क्या है? नेपाल की राजधानी है काठमांडू। अब इनके प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और मुद्रा के बारे में, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और मुद्रा के बारे में भी बात कर लेते हैं। जो यहाँ के प्रधानमंत्री है उनका नाम है खड़ग प्रसाद शर्मा ओली। यहाँ की जो राष्ट्रपति है उनका नाम है विद्या देवी भंडारी। और यहाँ की मुद्रा क्या है? यहाँ की मुद्रा है रुपया। मोनाल के शिकार पर कब पाबंदी लगाई गई? मोनाल के शिकार पर कब पाबंदी लगाई गई? तो ये लगाई गई थी आपकी सन उन्नीस सौ बहत्तर में। सन उन्नीस सौ बहत्तर में पाबंदी लगाई गई थी। अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य किस जनपद में अवस्थित है? ये है आपका अल्मोड़ा, चमोली, उत्तरकाशी। इसका सही आंसर होगा आपका पिथौरागढ़। पिथौरागढ़ में अवस्थित है। और जो अस्कोट वन्य जीव विहार है, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी सन उन्नीस सौ छियासी में। सन उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना हुई थी। यहाँ सर्वाधिक कस्तूरी मृग मिलते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राज्य पुष्प ब्रह्म कमल को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? जो राजकीय पुष्प है हमारा ब्रह्म कमल, उसको स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है कोल पदम। कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर कौन था? जो कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर था वो कौन था? Edward Gardner. Edward Gardner Kumaon का प्रथम कमिश्नर था। इसने मई 1815 से अपना कार्यभार संभाल लिया था। मई 1815 से संभाल लिया था। अगला क्वेश्चन है, परमार नरेश बलभद्रपाल को शाह की उपाधि किसने दी थी? तो परमार नरेश बलभद्रपाल को शाह की उपाधि दी गई थी। वो किसके द्वारा दी गई थी? वह दी गई थी बहलोल लोदी के द्वारा। बहलोल लोदी लोदी वंश का प्रथम सुल्तान था और इसके ही मृत्यु के बाद सिकंदर लोदी ने अपना उत्तराधिकार जमा लिया था। और दिल्ली में बहलोल खान लोदी का मकबरा भी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। स्कंद पुराण में कुमाऊं को क्या नाम दिया गया है? स्कंद पुराण में कुमाऊं को क्या नाम दिया गया? केदारखंड, मानसखंड, उत्तराखंड, ज्योतिर्खंड। ज्योतिर्खंड इसका आंसर नहीं है, उत्तराखंड भी नहीं है, तो इसका सही आंसर है आपका बी मानसखंड। मानसखंड को स्कंद पुराण में कुमाऊं को स्कंद पुराण में मानसखंड का नाम दिया गया है। ठीक है, और जो स्कंद पुराण है उसमें मुख्यतः पांच हिमालय खंडों का उल्लेख है, जिनमें से दो तो आपके कुमाऊं और गढ़वाल हो गए। गढ़वाल को दिया गया है केदारखंड नाम, और आपका बाकी के तीन जो बचे हैं उनमें से हो गया नेपाल, जलंधर और कश्मीर।
पांच हिमालयी खंडों का उल्लेख है, जिनमें से नेपाल, जलंधर, कश्मीर, मानसखंड और केदार केदारखंड। ठीक है, स्कंद पुराण क्या है? सबसे बड़ा पुराण है, किस वाइज? साइज वाइज। ठीक है, इसके लेखक है वेदव्यास और पुराणों के क्रम में इसका तेरहवां नंबर है। ठीक है, इसमें जो इसका नाम है स्कंद पुराण क्यों पड़ा? इसका नाम स्कंद पुराण इसलिए पड़ा क्योंकि इसमें स्कंद, स्कंद किसका नाम है? स्कंद होता है कार्तिकेय का नाम, कार्तिकेय द्वारा शिव तत्व का वर्णन है। ठीक है, इसलिए इसका नाम स्कंद पुराण पड़ा। टिहरी गढ़वाल में डांडक आंदोलन संबंधित था। ठीक है, टिहरी गढ़वाल में जो डांडक आंदोलन हुआ था वो किससे संबंधित था? वह आपका संबंधित था मजदूरों से, मजदूरों से संबंधित था। और डांडक आंदोलन में था गया यहाँ पे क्या किया था कि अंग्रेजी सरकार ने स्थानीय लोगों के वनों में प्रवेश पर रोक लगा दी थी कि जो स्थानीय लोगों के उनका जंगलों में आना जाने के लिए मना कर दी थी, ना उनके जानवरों को जंगल ले जाने दिया जा रहा था। उसी को लेकर जो गांधी जी का असहयोग आंदोलन चल रहा था उसके साथ साथ में ही टिहरी गढ़वाल में वन आंदोलन भी चला। इसी आंदोलन को स्थानीय भाषा में डांडक आंदोलन कहा गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विशेष रूप से किस देवता से कटारमल मंदिर संबंधित है? जो कटारमल मंदिर है वो किस देवता से संबंधित है? वह हमारा संबंधित है सूर्य देवता से। और ये कहाँ पाया जाता है कटारमल का मंदिर? किस जगह स्थित है? ये है आपका अल्मोड़ा में, अल्मोड़ा में। और इसका निर्माण किया गया था कत्यूरी राजवंश के शासक कटारमल द्वारा। छठी से नौवीं शताब्दी के बीच में इसका निर्माण हुआ था। और इसी के सामने आपको जीबी पंत हिमालयन पर्यावरण संस्थान भी दिख जाएगा। अशोककालीन शिलालेख राज्य के किस स्थान में से मिला है? जो अशोककालीन शिलालेख है वो राज्य के किस स्थान से मिला है? वह मिला है आपका कालसी देहरादून से। किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द प्रयुक्त किया गया है? यह किया गया आपका ऑप्शन है इसमें तैत्तिरीय ब्राह्मण, ऐतरेय ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है आपका ऐतरेय ब्राह्मण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वेनसांग ने गोविषाण की यात्रा कब की थी? वेनसांग क्या था? वेनसांग एक बौद्ध भिक्षु था, ठीक है, जो हर्षवर्धन काल में आए भारत आया था और यह लगभग पंद्रह वर्ष भारत में रहा था। और इसने अपनी एक किताब भी लिखी थी जिसका नाम था सी यू की। उसने अपनी यात्रा का उल्लेख उस किताब में किया था। ठीक है, यह आया था यहाँ पर 636 ईस्वी में। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, और उस समय काशीपुर को गोविषाण नाम से जाना जाता था और पूर्व काल में उसे उज्जैनी नाम से जाना जाता था।
भगवान राम ने अपने अंतिम समय में किस स्थान पर तपस्या की थी? तो उन्होंने अलकापुरी, देवप्रयाग, नंदप्रयाग, ज्योतिषपुर, उन्होंने की थी देवप्रयाग में। नैथड़ा का किला कहाँ है? नैथड़ा का किला, इसका सही आंसर है आपका अल्मोड़ा। नैथड़ा का किला है आपका अल्मोड़ा में। इसका निर्माण किया है गोरखा शासकों द्वारा किया गया था, लेकिन अब इस किले में सारे सरकारी दफ्तर, जिला न्यायाधीश, कचहरी, इनके कार्यालय हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गढ़वाल नाम कब अस्तित्व में आया? जो गढ़वाल नाम था वो आपका कब अस्तित्व में आया? पंद्रह सौ बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। ये आया था आपका पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी में, पंद्रहवीं शताब्दी के अंत अंत में, ठीक है, पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में जो अजयपाल ने चंद्रगुप्त, अजयपाल था, अजयपाल ने चंदपुरगढ़ पर सिंहासन किया और कई रियासतों को अपने एक साथ में मिला लिया था। उन्होंने कई रियासतों के सरदारों के साथ एकजुट हो गए थे और सबको एक साथ समायोजित कर लिया था, ठीक है। और तब जाके इस राज्य को क्या नाम दिया गया? गढ़वाल नाम से जाना जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। टिहरी रियासत का भारत में विलय कब हुआ? टिहरी रियासत का भारत में विलय कब हुआ था? वो हुआ था सन उन्नीस सौ उनपचास में। सन उन्नीस सौ उनपचास में टिहरी रियासत का भारत में विलय हो गया था। और ये हुआ कैसे था? जो 1946 में नरेंद्र शाह ने अपनी स्वेच्छा से अपनी गद्दी मानवेंद्र शाह को सौंप दी थी, ठीक है। जनता को लगा कि राज्य अभिषेक के समय जो राजबंदी हैं बनाए हुए थे उनको रिहा कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, उल्टा उन्हें और सज़ा मिली, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि जनता भड़क गई, ठीक है, आंदोलन बढ़ने लगा, ठीक है। और 1948 में कीर्तिनगर में विशाल जनसैलाब इकट्ठा हुआ, ठीक है, जिस पर पहले तो आंसू गैस के गोले छोड़े गए थे, ठीक है, बाद में उसमें गोलियां भी चलाई गई थी। इसमें क्या हुआ था कि इसमें नागेंद्र सकलानी और भोलाराम शहीद हो गए थे, ठीक है। इसके बाद फलस्वरूप उस पर क्या पड़ा, जोर पड़ा, तो उसे उन्नीस सौ उनपचास में टिहरी रियासत का भारत में विलय हो गया था। प्राचीन काल में गढ़वाल क्षेत्र में कौन सा विद्यापीठ था? तो प्राचीन काल में गढ़वाल क्षेत्र में दो विद्यापीठ थे, जिनका नाम है आपका बदिकाश्रम और कणाश्रम। कणाश्रम आपका कोटद्वार में स्थित है। कीर्तिनगर आंदोलन कब हुआ था? कीर्तिनगर आंदोलन कब हुआ था? सैंतालीस, अड़तालीस, उनपचास या फिर छियालीस। ये हुआ था आपका 1948 में, ठीक है। इस आंदोलन में मोलूराम इस आंदोलन में मोलूराम बरदारी और नागेंद्र सकलानी शहीद हो गए थे। और इसी आंदोलन से क्या हो गया था कि राजसत्ता में हड़कंप मच गया था। इससे भयभीत होकर जो राजा था वहाँ का मानवेंद्र शाह, ठीक है, उसने उन्नीस सौ उनपचास में विलीनीकरण प्रपत्र पर हस्ताक्षर कर दिया था। फलस्वरूप क्या हुआ था कि अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को टिहरी उत्तर प्रदेश का एक जिला बन गया था।
बढ़ते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन की तरफ। थारू जनजाति के लोग चावल से तैयार की गई शराब पीते हैं। ये थोड़ा गलत टाइप हो रखा है, पीते हैं, पीते हैं। इस शराब को क्या कहते हैं? इस शराब को क्या कहा जाता है? जाड़, मदिरा, खाटी, चुकुल। इस मदिरा को, इस शराब को कहा जाता है आपका जाड़, इसको जाड़ कहा जाता है। ठीक है, मुख्य रूप से जो ये थारू जनजाति के लोग होते हैं कहाँ पाए जाते हैं? ज़्यादातर ये उधम सिंह ज़िले में पाए जाते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। लाइक कमेंट शेयर करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और ऐसी वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। हज़ार क्वेश्चन जब तक आपके पूरे नहीं होते, आपके एग्ज़ाम से पहले पहले हज़ार क्वेश्चन हम आपके पूरे करवा देंगे। आप बस डेली हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।